नीट जैसे सब जानते हैं कि मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है तो बायोलॉजी लेके पहले तो बचपन से हमारा ड्रीम था कि डॉक्टर बनेंगे। हर बार डॉक्टर वाले टॉयज़, डॉक्टर वाला गेटअप ये लेके फैंसी ड्रेस कंपटीशन में चले जाना, इन सबसे शुरुआत हुई थी इस ड्रीम की। टेंथ में आके जब मैंने देखा कि मेरे मैथ्स में अच्छे मार्क्स हैं, लेकिन ड्रीम मेरा डॉक्टर बनना है। सब बोल रहे थे कि आईआईटी जेई करने जाओ, तुम्हारा मैथ्स अच्छा है, आईआईटी जेई अच्छा होगा। लेकिन मैंने देख सोचा कि अगर मेरा ड्रीम डॉक्टर बनना है तो मैं डॉक्टर ही बन की लाइन पे अगर जाऊंगा तो थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर पाऊँ। मेरा मानना है कि अगर आप कोई कोर्स ज्वाइन करें तो आप उसी में ज्वाइन करके रखें। आप कोई और कोर्स अगर ज्वाइन करेंगे तो वो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देगा। आपको ना अपना ऑफलाइन वाला टीचर अच्छा लगेगा, ना आपको अपना ऑनलाइन वाला टीचर अच्छा लगेगा। मैंने यहीं पन्ना के एजुकेशन मेंटर्स अकेडमी में इलेवेंथ और ट्वेल्थ के नीट एसआईपी बैच को ज्वाइन करके रखा था, तो मैंने सिर्फ उसी पे फोकस किया।
नमस्कार, panna home network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कादिर। जैसा कि पन्ना की हर छोटी बड़ी खबरों को लेकर हम आज तक पहुंचते हैं और आज हम पहुंचे हैं पन्ना के गौरव के पास। गौरव इसलिए क्योंकि पन्ना में रहकर और एक बड़ा मुकाम हासिल किया है इन्होंने। नाम समर्थ है, इनसे बात करेंगे और जानेंगे क्योंकि ये 720 में से 690 अंक नीट में अर्जित किए हैं। समर्थ, क्या तैयारियां थी, कैसे तैयारियां की?
नीट जैसे सब जानते हैं कि मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, तो बायोलॉजी लेके पहले तो बचपन से हमारा ड्रीम था कि डॉक्टर बनेंगे। हर बार डॉक्टर वाले टॉयज़, डॉक्टर वाला गेटअप ये लेके फैंसी ड्रेस कंपटीशन में चले जाना, इन सबसे शुरुआत हुई थी इस ड्रीम की। टेंथ में आके जब मैंने देखा कि मेरे मैथ्स में अच्छे मार्क्स हैं, लेकिन ड्रीम मेरा डॉक्टर बनना है। सब बोल रहे थे कि आईआईटी जेई करने जाओ, तुम्हारा मैथ्स अच्छा है, आईआईटी जेई अच्छा होगा। लेकिन मैंने देख सोचा कि अगर मेरा ड्रीम डॉक्टर बनना है तो मैं डॉक्टर ही बन की लाइन पे अगर जाऊंगा तो थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर पाऊँगा। आईआईटी जेई करने के बाद मेरा कॉन्फिडेंस जो रहेगा, मेरा परफॉर्म कुछ भी करते वक्त वो इतना अच्छा नहीं रहेगा। मेरा मन हमेशा घबराता रहेगा कि मैं डॉक्टर बन जाता तो अच्छा रहता। तो ये यहाँ से शुरुआत हुई और फिर प्रवत सर की हेल्प लेके मैंने नीट के लिए इलेवेंथ और ट्वेल्थ में मेहनत की और ट्वेल्थ में अभी पाँच तारीख को, पाँच मई 2024 को नीट का एग्ज़ाम दे के आया हूँ और उसका रिज़ल्ट आज सबके सामने है।
720 में 690 अंक मिले हैं, क्या लगता था 720 हो सकते थे?
हाँ, ये हो सकते थे। इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जब मैं प्रिपेयर प्रिपेयर कर रहा था तब मैंने बहुत सारी मिस्टेक्स की थी, उनसे सीखा था। जैसे मैं ये मानता हूँ कि अपनी मिस्टेक्स को अपनी ढाल बना लें और अपनी मजबूतियों को अपना हथियार बना के लड़ने चले जाएं, क्योंकि लड़ने के लिए ढाल और हथियार दोनों ज़रूरी है। लेकिन मेरी मिस्टेक्स में से कुछ मिस्टेक्स रह गई, वो मिस्टेक्स मेरी लास्ट के नीट में बहुत ज़्यादा वो अखर गई, वो उनकी वजह से मेरे छः क्वेश्चंस और गलत हो गए।
बाद में चेक किया था?
हाँ, बाद में चेक किया था।
कितना योगदान मानते माता पिता का, कोचिंग इंस्टीट्यूट का?
इस सब में अगर मेरे माता पिता और कोचिंग के इंस्टीट्यूट के जो प्रवच सर हैं उनने हेल्प ना की होती तो मैं यहाँ तक नहीं पहुँच सकता था, क्योंकि ये जो बड़े कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं उनमें पेरेंट्स का और जितने गार्जियंस हैं उन सबका बहुत बड़ा रोल होता है। जैसा सभी जानते हैं कि अगर मैं अकेले रहता तो मैं अपने ऊपर ध्यान नहीं दे पाता, अल्टीमेटली मैं बीच में कभी बीमार पड़ सकता था, क्योंकि मैं खुद जानता हूँ कि पढ़ते वक्त मुझे ध्यान नहीं रहता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ, सो पा रहा हूँ, नहीं सो पा रहा हूँ। ये सब पेरेंट्स ही बताते हैं।
ट्वेल्थ के रिजल्ट के पहले आपने तैयारियाँ की नीट की, तो रिजल्ट भी तो बिगड़ सकता था उसमें,
हाँ, जब ट्वेल्थ मेरी यहाँ पे थी, मैं नीट पे ज़्यादा फोकस कर रहा था, तो मुझे डर लगा था कि मेरा ट्वेल्थ का रिज़ल्ट बिगड़ जाएगा। लेकिन ट्वेल्थ के रिज़ल्ट को कंप्रोमाइज़ करके नीट में अच्छा स्कोर करना, मुझे नीट के रिज़ल्ट को कंप्रोमाइज़ करके ट्वेल्थ में अच्छा स्कोर करने से बेटर लगा, इसलिए नीट में मेहनत ज़्यादा अच्छे से की।
इसलिए नीट में मेहनत। क्या संदेश देना चाहेंगे जो लोग बाहर जाते हैं? आपने पन्ना में रह के तैयारी की,
पन्ना में रहने का एक प्रॉफिट जो मैंने बताया कि पेरेंट्स और टीचर्स का बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है। वहाँ बाहर जाने के बाद पेरेंट्स मिलने ज़रूरी आते हैं, लेकिन जो सपोर्ट साथ में रह के मिलता है वो अलग-अलग एक दो दिन के मीट में नहीं मिल पाता। और बाहर जहाँ जाते हैं वहाँ बहुत क्राउड रहता है, बहुत भीड़ रहती है। उस भीड़ की वजह से जो टीचर्स होते हैं वो बच्चों पे अच्छे से ध्यान नहीं देते। ज़्यादा ध्यान देने की वो कोशिश भी करेंगे तो फिर हज़ार बच्चों को कितना ही ध्यान दे पाएंगे। यहाँ पे जहाँ कम, थोड़ा कम बच्चे होंगे तो टीचर ज़्यादा अच्छे से ध्यान देगा, अनबायस ध्यान देगा।
मतलब आप इंस्टीट्यूट से कौन से थे और आपने ऑनलाइन भी तो कोई तैयारियाँ की थी, ऑनलाइन कोचिंग ली?
नहीं, आ, मेरा मानना है कि अगर आप कोई कोर्स ज्वाइन करें तो आप उसी में ज्वाइन करके रखें। आप कोई और कोर्स अगर ज्वाइन करेंगे तो वो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देगा। आपको ना अपना ऑफलाइन वाला टीचर अच्छा लगेगा, ना आपको अपना ऑनलाइन वाला टीचर अच्छा लगेगा। मैंने यहीं पन्ना के एजुकेशन मेंटर्स अकेडमी में इलेवेंथ और ट्वेल्थ के नीट एसआईपी बैच को ज्वाइन करके रखा था, तो मैंने सिर्फ उसी पे फोकस किया। मैंने कोई और ऑनलाइन कोर्स जिनको मैं देखता रहता था कि ये छः हज़ार में मिल रहा है, ये कितने रुपए में मिल रहा है, इसको मैं ले लूँ, मेरे कम पैसे लगेंगे, मैं कोर्स ले लूँगा, मेरा प्रॉफिट होगा। लेकिन वो बाद में मैंने रियलाइज़ किया, थोड़े बहुत यूट्यूब वीडियोज़ मैंने एक दो देखे थे इलेवेंथ में, लेकिन उनको देखने के बाद मुझे समझ आ गया कि जो प्रवच सर ने मुझे क्लास में पढ़ाया, यहाँ पे मैंने यूट्यूब में वो देख लिया, तो अब मैं कंट्रोवर्शियल सिचुएशन में फंस चुका हूँ कि इनकी बात को ज़्यादा ध्यान से मानूँ कि इनकी बात को मानूँ।
फिर भी लोगों का मानना है कि पढ़ाई के लिए भोपाल जाना, कोटा जाना, तो क्या संदेश देना चाहेंगे कि लोग यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं बहुत अच्छे से?
अ, मेरा मानना है कि हर कोई अपने इलेवेंथ में अपनी सारी गलतियों और जो उसके प्रोस हैं, बाहर जाने के जो प्रोस हैं और जितने भी कॉन्स हैं उन सबको पहले अच्छे से देख ले, उसके बाद बाहर जाए। अगर वो उन सारे कॉन्स को काउंटर कर सकता है तो वो बाहर जा सकता है, क्योंकि बाहर जाने के बाद वहाँ के एनवायरनमेंट को देखने और उसके हिसाब से ढलने के लिए तीन चार महीने लग जाते हैं। लेकिन इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो नीट में दो साल का सिर्फ इतना ही टाइम पीरियड है, इससे ज़्यादा टाइम तो देगा नहीं। इतने टाइम में चार महीने जैसा इतना बड़ा टाइम पीरियड वेस्ट कर देना अच्छी बात नहीं है।
अब क्या करने जा रहे हैं, कहाँ जाने की तैयारियाँ हैं, क्या बनना चाह रहे हैं?
फ़िलहाल तो एमबीबीएस करने के लिए जितना अच्छा कॉलेज मुझे मिलेगा मैं वहाँ जाने के लिए तैयार हूँ। उसके बाद यूएसएमएलई दे के मुझे न्यूरो सर्जरी में अमेरिका से पढ़ाई करनी है।
अमेरिका से पढ़े
हाँ।
ये थे हमारे साथ समर्थ, जिन्होंने बताया कि लोग बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए, मगर पन्ना में रहकर भी पढ़ा जा सकता है। उसके ये उदाहरण है और साथ में एक बड़ा रिजल्ट पाकर इन्होंने पन्ना को भी साथ साथ गौरवान्वित किया है।
क्या आप भी अपने बच्चे को इंजीनियर या डॉक्टर बनने का सपना देखते हैं, पर उनके बोर्ड परीक्षा के लिए भी चिंतित हैं? तो जुड़िए एजुकेशन मेंटर्स एकेडमी से। हम अनुभवी और पेशेवर शिक्षकों के साथ आपके बच्चे के भविष्य की मजबूत नींव डालेंगे और उनके सपनों को साकार करेंगे। हमारे स्कूल इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में विशेष रूप से डिजाइन किए गए करिकुलम आपके बच्चे को स्कूल और प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करेंगे। तो आज ही हमसे जुड़ें और अपने बच्चे को सफलता की ओर ले जाएं।